Welcome back traders. आज के इस video में हम golden combination of pivot points और Price Action सीखने वाले हैं। इस कॉम्बिनेशन से आप मार्केट में structure trading, that's trend trading और break of structure that's trend reversal trading के साथ साथ मोमेंटम ट्रेडिंग और सपोर्ट एंड रेजिस्टेंस के सेंटिमेंट बेस्ड ट्रेडिंग भी इजीली कर पाओगे। ये सेटअप्स आपको हर दिन चार्ट पर मिलेंगे और इसे सीखने के बाद आप एक प्रॉफिटेबल ट्रेडर बन सकते हो। चलिए video को डायरेक्टली स्टार्ट करते हैं। Pivot points और Price Action की अगर हम कॉम्बिनेशन में बात करें तो इसे हम एक पूरा ट्रेडिंग कोर्स कह सकते हैं। Pivot points और Price Action कॉम्बिनेशन में रिप्रेजेंट करता है structure trading that's trend trading, break of structure trading that's trend reversal trading, advanced support and resistance, sentiments and price momentum trading को। यानी कि ये एक कंप्लीट ट्रेडिंग का पैकेज है। Pivot points और Price Action को कॉम्बिनेशन में यूज करने के लिए सबसे पहले हम अपने चार्ट पर पिवट पॉइंट स्टैंडर्ड्स नाम का एक इंडिकेटर लगाएंगे और इसकी Settings में आकर आपको टाइप में फिबोनाची रखना है, नंबर ऑफ पिवट्स बैक में आपको फाइव रखना है ताकि आपको सिर्फ पिछले पाँच दिन के पिवट्स दिखे। लेबल्स पोजीशन को आपको राइट रखना है ताकि ये जो लेबल्स है आपको राइट तरफ दिखे, इससे आपको प्राइस के वैल्यूज इजीली दिखेंगे। लाइन विड्थ को हम यहाँ पर थ्री रखेंगे ताकि ये जो लाइन्स है इनकी विड्थ थोड़ी बढ़ जाए। और यहाँ पर हम S three, S four, S five, R three, R four और आर फाइव को अनचेक करेंगे। यहाँ पर जो हम यूज करेंगे वो है P, S one, S two, R one और are to. यहाँ पर जो P है ये है मेन पिवट की लाइन, इसका कलर मैं ब्लू रखूंगा जो कि यहाँ पर आप देख सकते हैं। और इसके बाद है एस वन और एस टू, ये है सपोर्ट वन एंड सपोर्ट टू, इनका कलर मैं ग्रीन रखूंगा। और इसके बाद है रेजिस्टेंस वन एंड रेजिस्टेंस टू, इनका कलर मैं रेड रखूंगा। और यहाँ पर आपको नीचे आना है और यहाँ पर आपको करना है सेव एज डिफॉल्ट। और आप देख सकते हैं कि आपके प्राइस चार्ट पर pivot points जो है वो अच्छे से ड्रा हुए हैं। Pivot point को और आगे समझाने के लिए सबसे पहले मैं इन लाइंस को भी अनचेक करता हूँ ताकि आपको सिर्फ pivot point की लाइन दिखे। तो यहाँ पर मैं आपको बता दूं, जब भी आप अपने pivots one minute, three minutes, five minutes, ten minutes और फिफ्टीन मिनट्स के चार्ट पर देखोगे तो उन्हें कैलकुलेट किया जाता है प्रीवियस ट्रेडिंग सेशन के हाई, लो और क्लोज का एवरेज निकालकर। तो यहाँ पर मैं आपको बता दूं कि वन मिनट, थ्री मिनट, फाइव मिनट्स और फिफ्टीन पर पिवट्स का वैल्यू चेंज नहीं होता। यहाँ पर आप देख सकते हैं कि जो रिसेंट सेशन है यहाँ पर पी का वैल्यू है टू जीरो एट नाइन सेवन, ये है फाइव मिनट्स टाइम फ्रेम पर। अगर मैं वन मिनट टाइम फ्रेम पर आऊँ तो यहाँ पर आप देख सकते हैं वही वैल्यू है। थ्री मिनट पर आ जाऊं तो सेम वैल्यू है, फिफ्टीन मिनट्स पे आ जाऊं तो यही वैल्यू जो है वो सेम रहता है। यानी कि वन मिनट, थ्री मिनट, फाइव मिनट और फिफ्टीन मिनट पर पिवट का वैल्यू सेम रहता है।
लेकिन जैसे ही मैं 30 मिनट्स टाइम फ्रेम पर आऊँगा, आप देख सकते हैं कि जो pivot पॉइंट है इसका वैल्यू चेंज हुआ है। यहाँ पर ऐसा क्यों होता है? क्योंकि 30 minutes, 1 hour, 4 hour, 8 hour time frame का जो पिवट है वो कैलकुलेट किया जाता है पिछले वीक के कैंडल से, जिसका हम हाई, लो और क्लोज का एवरेज देखते हैं, तो उससे ये पिवट कैलकुलेट किया जाता है। तो यहाँ पर आपको याद रखना है 30 मिनट, 1 आवर, 4 आवर और 8 आवर पर आपके पिवट का वैल्यू चेंज नहीं होगा, यहाँ पर ये सेम रहेगा। जैसे कि यहाँ पर 30 पे ये वैल्यू है, मैं 1 आवर पे आऊंगा तो सेम वैल्यू रहेगा, 4 आवर पे आऊंगा तो फिर भी सेम वैल्यू रहेगा, ये वैल्यू चेंज नहीं होगा। अब जब हम डेली टाइम फ्रेम पर आएंगे तो यहाँ पर आप देख सकते हैं कि पिवट का वैल्यू फिर से चेंज हो गया। तो इसे कैलकुलेट किया जाता है पिछले मंथ के कैंडल के हाई, लो और क्लोज का एवरेज निकालकर। इसी तरह से वीकली और मंथली पे सेम पिवट होता है, जिसे कैलकुलेट किया जाता है पिछले एक साल के कैंडल के हाई, लो और क्लोज का एवरेज निकालकर। ये चीजें आपको याद रखनी है और ये है इसका एक चीट शीट, आप इसका एक स्क्रीनशॉट उठा सकते हैं। Pivot Points में सबसे पहले हम सीखेंगे कि ट्रेंड को कैसे आइडेंटिफाई करते हैं। पहले हम सीखेंगे कि अप ट्रेंड को कैसे आइडेंटिफाई करते हैं। जब आपको दिखे कि पहले दिन का पिवट यहाँ पर खुला है और उसके अगले दिन का पिवट उससे ऊपर खुला है, फिर उससे ऊपर एक पिवट खुला है, फिर उससे ऊपर एक पिवट खुला है, यानी कि हर दिन का जो पिवट है वो पिछले वाले पिवट के कंपैरिजन में ऊपर खुल रहा है, तो इसका मतलब है कि मार्केट में अप ट्रेंड चल रहा है। जैसे कि आप इस सिचुएशन में देख सकते हो, यहाँ पर पहला पिवट था, फिर अगले दिन का इससे ऊपर, फिर अगले दिन का इससे ऊपर। तो ये अप ट्रेंड की निशानी होती है कि पिवट जो है वो पिछले पिवट के कंपैरिजन में हायर खुलता है। और अगर हम डाउन ट्रेंड की बात करें तो डाउन ट्रेंड में जो पहला पिवट होता है, नेक्स्ट पिवट इसके कंपैरिजन में नीचे खुलता है, थर्ड पिवट इसके कंपैरिजन में नीचे खुलता है और, और फोर्थ पिवट इसके कंपैरिजन में नीचे खुलता है। तो ये हुआ अप ट्रेंड और डाउन ट्रेंड हम कैसे आइडेंटिफाई करते हैं with the help of pivot points. अब हम देखेंगे कि ट्रेंड रिवर्सल्स हम कैसे आइडेंटिफाई कर सकते हैं with the help of pivot points. तो यहाँ पर आप ध्यान रखिए, अगर पहला पिवट यहाँ पर खुल रहा है, नेक्स्ट पिवट इससे ऊपर, थर्ड पिवट इससे ऊपर और फोर्थ दिन का आपको दिख रहा है कि यहाँ पर खुल रहा है इससे नीचे, तो ये नहीं होता है कि ट्रेंड रिवर्स हुआ है। इसका मतलब है कि या तो प्राइसेस पॉज ले रहे हैं या तो एक छोटा सा पुल बैक मार्केट में आया है। लेकिन अगर आपको दिखे कि फिर और एक दिन का पिवट है वो नीचे खुला है, तो ये एक कंप्लीट ट्रेंड रिवर्सल को रिप्रेजेंट करता है। यहाँ पर ऐसे प्राइस जाते हैं, यहाँ पर गया, ऊपर गया, फिर से फिर से ऊपर आया और यहाँ पर ये नीचे आ रहा है। जैसे कि हम ट्रेंड में देखते हैं हायर हायर्स और हायर लोज का स्ट्रक्चर बन रहा है, फिर जैसे ही वो स्ट्रक्चर टूट जाता है उल्टा मूवमेंट देकर, तो हम कहते हैं कि रिवर्सल आ सकता है। उसी तरह से हम पिवट्स में भी देखते हैं। तो यहाँ पर आप देख सकते हो कि पिवट पहला यहाँ था, नेक्स्ट इससे ऊपर, नेक्स्ट इससे ऊपर, फिर फिर से ऊपर खुला है और अगले दिन का पिवट जो है वो यहाँ पर नीचे खुला है पिछले पिवट के कंपैरिजन में। तो ये डाउन ट्रेंड को अभी रिप्रेजेंट नहीं करेगा। लेकिन अगर फिर भी और एक दिन का पिवट जो है वो नीचे खुल रहा है तो वो एक कंप्लीट ट्रेंड रिवर्सल को रिप्रेजेंट करेगा और उस दिन आप अच्छे से सेलिंग की पोजीशंस बना सकते हो।
लेकिन अगर आपको दिखे कि ऐसे खुल रहा है, एक ही पिवट नीचे खुल रहा है, तो इस दिन क्या होता है कि आप डबल कंफर्मेशन के साथ बाइंग करोगे और अगर आपको एग्रेसिव सेलिंग का ट्रेड मिल रहा है तो वो आप डायरेक्टली ले सकते हो। अगर हम यही चीज डाउन ट्रेंड में देखें तो यहाँ पर भी आप देख सकते हो पिवट हर दिन का नीचे खुल रहा है और फिर आगे क्या हुआ है कि यहाँ पर ट्रेंड रिवर्सल हो रहा है, यहाँ पर ये पिवट है, फिर इससे ऊपर खुला, फिर इससे ऊपर खुला, तो ये एक कंप्लीट ट्रेंड रिवर्सल को रिप्रेजेंट करता है। और इसके बाद आप देख सकते हो कि प्राइसेस भी ऊपर की डायरेक्शन में गए हैं, तो ये अभी भी एक हेल्दी अप ट्रेंड को रिप्रेजेंट कर रहा है। यानी कि जो Pivot Points है आप इससे ट्रेंड को भी आइडेंटिफाई कर सकते हो और ट्रेंड रिवर्सल्स को भी आइडेंटिफाई कर सकते हो। इस trend trading और ट्रेंड रिवर्सल Strategy से मैंने आपको पिछली बार सिप्ला में इन्वेस्ट करने के लिए सजेस्ट किया था इस लेवल पर, और मैंने आपको कहा था कि अगर आपको इन्वेस्ट करना है आप यहाँ पर बाई कर सकते हैं, क्योंकि यहाँ पर क्या हो रहा था, पहले डाउन ट्रेंड चल रहा था, पिवट्स आप देख सकते हैं कि नीचे बन रहे थे, फिर आप देख सकते हैं कि पिवट्स जो है वो ट्रेंड रिवर्सल दिखा रहे थे, यानी कि तीन पिवट्स यहाँ पर कंटिन्यूअसली ऊपर की डायरेक्शन में जा रहे थे। फिर यहाँ पर जैसे ही हमने आपको सजेस्ट किया था बाइंग के लिए, हमने आपको कहा था कि आप इस ऊपर वाले टारगेट तक जा सकते हैं। फिर आप देख सकते हैं कि ये टारगेट अचीव हुआ है। आप इस चीज़ को देख सकते हैं, ये मैंने आपको छः महीने पहले बोला था और पिवट के उस video की टाइमिंग वहां पर होगी 21 मिनट्स और 34 सेकंड, जो कि मैं आपको यहां पर भी दिखाऊंगा।
अगर आपको इन्वेस्टिंग करनी है तो या इसमें स्विंग ट्रेड करना है तो आप इस पोजीशन से लेकर इस पोजीशन तक जा सकते हैं, या अगर आप लॉन्ग टर्म में इन्वेस्ट करते हो तो जैसे ही ये इस रेजिस्टेंस को यहाँ पर ब्रीच करेगा तो आप आ, सिप्ला के जो इसका हाई पॉइंट था यानी कि इस पॉइंट तक का टारगेट ले सकते हैं।
अगर हम Pivot Points से ट्रेडिंग की बात करें तो जब भी आपको दिखे कि मार्केट में डाउन ट्रेंड चल रहा है तो वहां पर हम सेलिंग की पोजीशंस बनाते हैं। वो कैसे बनाते हैं आप यहां पर ध्यान रख सकते हैं। अगर प्राइसेस ऊपर से एग्रेसिव मूवमेंट दे रहे हैं और Pivot Point का ब्रेकडाउन दे रहे हैं तो यहाँ पर हम सेलिंग की पोजीशंस बना सकते हैं। और सेकंड पोजीशन होती है जब आपको दिखे कि प्राइसेस जो है वो कंटिन्यूअसली बाउंस बैक कर रहे हैं Pivot Point पर और फिर ब्रेकडाउन दे रहे हैं, यहाँ पर भी हम सेलिंग की पोजीशंस बना सकते हैं। और थर्ड होता है जब आपको दिखे कि प्राइसेस जो है वो Pivot Point से नीचे है और इसका रीटेस्ट देने के लिए ऊपर आ रहे हैं तो यहाँ पर भी आप सेलिंग की पोजीशंस बना सकते हो। ये है डाउन ट्रेंड के लिए। जैसे कि आप यहाँ पर देख सकते हो कि पिवट से प्राइस नीचे आए और अगले दिन के पिवट का रीटेस्ट दे रहे हैं, तो यहाँ पर हम एक सेलिंग की पोजीशंस बना सकते हैं। यहाँ पर आप देख सकते हैं एक सेलिंग की पोजीशन बन रही है, यहाँ पर सेलिंग की पोजीशन बन रही है, यहाँ पर सेलिंग की पोजीशन बन रही है, यहाँ पर सीधे ही ब्रेकडाउन हो रहा है, यहाँ पर भी हम अपनी सेलिंग की पोजीशंस बना सकते हैं, यहाँ पर बना सकते हैं। यानी कि शॉर्ट में याद रखना है कि Pivot Point की हेल्प से आप डाउन ट्रेंड को इजीली ट्रेड कर सकते हो। और अगर हम अप ट्रेंड की बात करें तो यहाँ पर भी ऐसा ही कुछ होगा। जब भी आपको दिखे कि नीचे से प्राइसेस आ रहे हैं और पिवट का ऊपर की तरफ ब्रेकआउट दे रहे हैं अप ट्रेंड में, यहाँ पर हम बाइंग कर लेंगे। दूसरी चीज है जब आपको दिखे कि प्राइसेस इसी पर सपोर्ट ले रहे हैं और एक बड़ा सा कैंडल बनाकर ऊपर का मूवमेंट दे रहे हैं, यहाँ पर भी हम बाइंग कर सकते हैं। और तीसरी प्रोबेबिलिटी होती है जब प्राइसेस एक बड़ा सा मूवमेंट देकर ऊपर जाए फिर यहाँ पर रीटेस्ट करने आ जाए इस Pivot Point पर, तो यहाँ पर भी हम बाइंग की पोजीशन बना सकते हैं। जैसे कि हम इन एग्जाम्पल्स में देख सकते हैं कि यहाँ से प्राइस जो है वो सीधे पिवट का ब्रेकआउट दे रहे हैं, फिर एक रीटेस्ट के लिए आ रहे हैं, तो दोनों सिचुएशंस में हमारा विन विन ट्रेड हुआ। यहाँ पर भी प्राइसेस ऊपर गए, फिर रीटेस्ट करने के लिए आ गई इस pivot पॉइंट को, यहाँ पर भी हमारी विन विन सिचुएशन बनी है। यहाँ पर पिवट का ब्रेकआउट हुआ है सीधे ही, तो यहाँ पर भी हमें सक्सेसफुल ट्रेड मिला है। तो इसी तरह से आप पिवट को अच्छे से ट्रेड कर सकते हो, चाहे वो अप ट्रेंड हो या डाउन ट्रेंड हो, लेकिन इसके लिए आपको trend trading और प्राइस मूवमेंट्स की नॉलेज होनी चाहिए, जो कि मैं आपको आगे भी सिखाऊंगा। अब जो strategy हम सीखने वाले हैं इसमें हम trend trading और ट्रेंड रिवर्सल ट्रेडिंग स्ट्रक्चर्स का यूज करेंगे with pivot points as support and resistance. यहाँ पर हम P, S one, S two, R one और आर टू लेवल्स का यूज करेंगे। स्ट्रक्चर ट्रेडिंग की अगर हम बात करें तो इसमें हम अप ट्रेंड और डाउन ट्रेंड के स्ट्रक्चर्स देखते हैं और उनके ट्रेंड रिवर्सल पैटर्न्स देखते हैं। अगर हम अप ट्रेंड की बात करें तो अप ट्रेंड में हायर हायर्स और हायर लोज का पैटर्न बनता है, यानी कि जो नेक्स्ट लो होता है वो पिछले वाले लो के कंपैरिजन में हायर होता है और सिमिलरली जो नया हाई होता है वो पिछले वाले हाई के कंपैरिजन में हायर होता है। अगर हम इसके स्ट्रक्चरल रिवर्स की बात करें तो यहाँ पर आप देख सकते हैं ये फिर से हाई है और ये हायर लो है। तो जब भी ये हायर हाइज और हायर लोज का पैटर्न उल्टा पड़ जाता है, यानी कि ऐसे हो जाएगा, यानी कि अब यहाँ पर या तो लोअर हाई बनेगा या तो लोअर लो बनेगा, तब हम कहते हैं कि मार्केट में एक ट्रेंड रिवर्सल स्ट्रक्चर बना है। फिर यहाँ पर हम सेलिंग का ट्रेड करते हैं। और अगर हम डाउन ट्रेंड की बात करें तो डाउन ट्रेंड में लोअर लोज और लोअर हाइज का पैटर्न बनता है और जब इसका ट्रेंड रिवर्सल स्ट्रक्चर बनता है उस वक्त यहाँ पर या तो हायर हाई बनेगा या तो हायर लो बनेगा, तब हम कहते हैं इसका ट्रेंड रिवर्सल स्ट्रक्चर बना है। और यही सेम चीज आपको मैंने pivot points की हेल्प से भी सिखाई थी, लेकिन pivot points आपको डेली बेसिस पे ये बताएगा, लेकिन इंट्राडे के बेस पे नहीं बता पाएगा, तभी हम यहाँ पर ट्रेंड को यूज करते हैं। और अगर हम सपोर्ट एंड रेजिस्टेंस ट्रेडिंग की बात करें तो यहाँ पर हम pivot point standards के लेवल को as a support and resistance mark करेंगे। अप ट्रेंड में हम एग्रेसिव बाइंग करेंगे, लेकिन जब भी हमें स्ट्रक्चरल रिवर्स ट्रेड मिलेगा तब हम डबल कंफर्मेशन लेंगे। और सिमिलरली जब हम डाउन ट्रेंड में ट्रेड करेंगे वहां पर हम सेलिंग की ट्रेड्स बनाएंगे, लेकिन जब भी हमें बाइंग का मौका मिलेगा हम पहले डबल कंफर्मेशन देखेंगे, जो कि मैं अभी आपको सिखाऊंगा। और अगर हम सपोर्ट एंड रेजिस्टेंस की बात करें तो मैं मान लेता हूं ये एक सपोर्ट है। जब आपको दिखे कि प्राइसेस बहुत ज्यादा ऊपर से आ रहे हैं और सीधे ही इसका ब्रेकडाउन दे रहे हैं तो ये एक फॉल्स मोमेंट होता है, ये कभी भी रिवर्स हो जाता है। तो ऐसे स्ट्रक्चर्स पे आपको पिवट्स में ट्रेड नहीं करना है। इस सिचुएशन में आपको ज्यादातर ट्रेंड रिवर्सल ट्रेड्स ही देखने हैं जब सीधे प्राइस मूवमेंट्स आते हैं, यानी कि प्राइस नीचे आया रीटेस्ट के लिए, या तो ये ऊपर गया फिर इस पिवट का रीटेस्ट यहाँ पर दिया, तो यहाँ पर आप बाइंग के पोजीशंस बना सकते हैं। और दूसरी सिचुएशन है इस सपोर्ट की यहाँ पर कि अगर प्राइसेस ऊपर से नीचे आ रहे हैं एक प्रॉपर स्ट्रक्चर बनाकर, यानी कि हायर हायर्स और हायर लोज का पैटर्न बनाकर, फिर अगर ब्रेकडाउन होता है तो यहाँ पर आप एग्रेसिव ट्रेडर्स ले लेते हो, यहाँ पर किसी भी रीटेस्ट की आपको ज़रूरत नहीं पड़ती है। और अगर मैं तीसरी सिचुएशन की बात करूँ, अगर प्राइसेस ऊपर से आ रहे हैं और इस सपोर्ट को यहाँ पर होल्ड कर रहे हैं, फिर अगर यहाँ पर ब्रेक डाउन होगा तो ये भी रियल ब्रेकडाउन होता है। तो यही तीन केसेस है जिससे आप Pivot Points को यहाँ पर as a support and resistance trade करोगे। और अगर मैं रेजिस्टेंस की बात करूं तो ये एक रेजिस्टेंस लाइन है। जब भी आपको दिखे कि प्राइसेस सीधे ही ऊपर जा रहे हैं, यहाँ पर आप दो चीजें कर सकते हैं, या तो आप रीटेस्ट का वेट करोगे फिर ट्रेड ले लेना, या अगर आपको दिख रहा है कि ट्रेंड रिवर्सल पैटर्न बन रहा है, यानी कि लोअर हाइज या लोअर लोअर्स का पैटर्न बन रहा है, फिर आप सेलिंग का ट्रेड करोगे। और दूसरी यहाँ पर प्रोबेबिलिटी होती है कि एक स्ट्रक्चर बनाकर, यानी कि हायर हाइज और हायर लोज का पैटर्न बनाकर प्राइसेस ऊपर जा रहे हैं, तो यहाँ पर आप एग्रेसिव बाइंग करोगे, कोई भी डबल कंफर्मेशन लेने की जरूरत नहीं है। और तीसरी प्रोबेबिलिटी है प्राइसेस नीचे से आ रहे हैं और इस हायर लेवल को होल्ड कर रहे हैं, यानी कि यहाँ पर एक कंसोलिडेशन आ रही है। फिर अगर यहाँ पर ऊपर की लेवल का ब्रेकआउट होता है तो हम यहाँ पर बाइंग करेंगे। तो यहाँ पर मैं आपको और एक केस बता दूं, अगर ऐसे सिनेरियोज में आपको दिख रहा है कि प्राइसेस नीचे आ रहे हैं तो आपको डबल कंफर्मेशन लेनी होती है, क्या यहाँ पर ट्रेंड रिवर्सल का स्ट्रक्चर बन रहा है या नहीं बन रहा है। तो ये सारी सिचुएशंस थी जो हम इस trading strategy में यूज करेंगे। चलिए अब इस strategy को हम रियल चार्ट पर देखते हैं। तो अगर मैं यहाँ पर पहले ट्रेंड की बात करूँ तो यहाँ पर आप देख सकते हो कि पिवट यहाँ है, अगले दिन नीचे, फिर से नीचे, फिर से नीचे, तो यहाँ पर एक डाउन ट्रेंड चल रहा है, यानी कि डाउन ट्रेंड में हम सेलिंग के ट्रेड्स बनाएंगे। और अगर मुझे बाइंग का मौका मिल रहा है तो मैं डबल कंफर्मेशन पहले देखूंगा, जो कि मैं आपको सिखाने वाला हूँ। हम इस जगह से स्टार्ट करने वाले हैं। यहाँ पर आप देख सकते हो कि प्राइसेस जो है वो सीधे ही ऊपर गए थे और यहाँ पर आपको मैंने कहा था कि ब्रेकआउट पे सीधे ही ट्रेड नहीं लेना है और ना ही यहाँ पर ब्रेकआउट हुआ है। तो यहाँ पर हम अपना डाउन ट्रेंड में सेलिंग का ट्रेड बना सकते हैं जो कि सक्सेसफुल हुआ है। फिर यहाँ पर आप देख सकते हो एस वन लाइन का सीधे ही ब्रेकडाउन हुआ है। मैंने कहा सीधे ही ब्रेकडाउन होगा, नहीं लेना है। फिर यहाँ पर रीटेस्ट के लिए आया है तो आप सेलिंग का ट्रेड बना सकते हैं। तो ये वाला भी सक्सेसफुल हुआ। अगर हम अगले दिन की बात करें तो यहाँ पर क्या हुआ कि प्राइसेस ऊपर जा रहे थे पिवट लाइन की तरफ और पिवट लाइन के आसपास ही इन्होंने एक रिजेक्शन दे दी, फिर से प्राइसेस नीचे आए। फिर से प्राइस आप देख सकते हो यहाँ पर, यहाँ पर एक हाई है, फिर यहाँ पर लोअर हाई है, तो यहाँ पर भी एक हमें सेलिंग का स्ट्रक्चर मिल रहा है। तो यहाँ पर भी आप एक सेलिंग का ट्रेड बना सकते हो। अगर आपको ये स्ट्रक्चर समझ नहीं आ रहे कि मैं क्या बात कर रहा हूँ तो आप हमारी पिछली वीडियो देख सकते हैं फाइव स्टार ट्रेडिंग सेटअप, उसमें मैंने ये सारा कुछ एक्सप्लेन किया है। फिर से आप देख सकते हो नीचे के एक सेलिंग का स्ट्रक्चर बना है जो कि एक डाउन ट्रेंड का स्ट्रक्चर होता है, यानी कि लोअर हाइज का पैटर्न और लोअर लोअर्स का पैटर्न। अगर मैं फिर से आगे देखूं तो यहाँ पर आप देख सकते हो कि इस लाइन का सीधे ही ब्रेकडाउन हुआ था जो कि हम सीधे नहीं लेते। फिर यहाँ पर एक पुल बैक आया और पुल बैक के बाद हम एक ट्रेड कर सकते हैं in the form of bear flag pattern. Bear flag में क्या होता है कि प्राइसेस जब नीचे आते हैं फिर एक पुल बैक आता है, जब इस पुल बैक के बाद एक बड़ा सा रेड कैंडल बनता है उसमें हम अपनी एंट्री ले लेते हैं। अगर आपको फ्लैग पैटर्न्स का भी नहीं पता है तो उस वीडियो की भी मैं लिंक डिस्क्रिप्शन में रख दूंगा, आप जाके देख सकते हैं। अब यहाँ पर सीधे ही आप देखो प्राइसेस ऊपर आ रहे हैं और एस वन लेवल का ब्रेकआउट दे रहे थे। मैंने कहा सीधे ही नहीं लेना है क्योंकि ट्रेंड डाउन ट्रेंड चल रहा है, तो यहाँ पर हम डबल कंफर्मेशन देखेंगे। पहले यहाँ पर रीटेस्ट हुआ है, हम नहीं लेंगे। फिर यहाँ पर आप देखो कि हायर लोज की फॉर्मेशन हुई है, यानी कि पहला लो बना फिर एक हायर लो बना, तो ये एक स्ट्रक्चर होता है जहां पर आप बाइंग कर सकते हो। फिर आप देख सकते हो कि प्राइसेस में मूवमेंट आया है। और सिमिलरली आप देख सकते हो कि सीधे प्राइस जो है वो इस एस वन की तरफ आ रहे थे, तो मैंने कहा सीधे ही ब्रेकडाउन हुआ है तो ट्रेड नहीं लेना है। इसी स्ट्रक्चर को हम आगे देखें, यहाँ पर आप देख सकते हो पिवट का सीधे ही ब्रेकडाउन हुआ और ये एक फेलियर था जो कि आपको मैंने समझाया कि सीधे नहीं लेना चाहिए। अगर आप यहाँ पर ब्रेकडाउन देता तो ये रियल है, तो यहाँ पर हम ट्रेड ले सकते थे। फिर हम उसके बाद देख सकते हैं कि प्राइसेस सीधे ही नीचे आए हैं। यहाँ पर बाइंग का ब्रेकआउट हुआ है तो ये भी एक फेलियर हुआ है क्योंकि डाउन ट्रेंड में हम ज़्यादातर सेलिंग के ही ट्रेड करते हैं। और यहाँ पर आप देखते हैं लोअर हाइज का पैटर्न बना है और यहाँ पर pivot पॉइंट का रेजिस्टेंस भी मिला है, तो यहाँ पर भी हमें एक सेलिंग का ट्रेड मिला है। यानी कि शॉर्ट में अगर मैं बात करूँ, चाहे आप बाइंग करो या सेलिंग करो, सबसे पहली प्रेफरेंस आपको ट्रेंड को देनी होती है, फिर उसी ट्रेंड के हिसाब से आपको अपने ट्रेड्स को इनिशिएट करना होता है with the help of support and resistance made by pivot points. Pivot points आपको automatic support and resistance provide करते हैं, लेकिन अगर आप pivot points का यूज भी नहीं करोगे तो आप मैन्युअली भी सपोर्ट एंड रेजिस्टेंस ड्रा कर सकते हो। उन चीजों पर भी ये Strategy डायरेक्टली अप्लाई होती है। अगर मैं आगे देखूं, फिर से पिवट जो है वो नीचे की तरफ खुला है, यानी कि मुझे सेलिंग का ट्रेड करना है। यहाँ पर आया मैं सेलिंग कर सकता था, यहाँ पर आया मैं सेलिंग कर सकता था। यहाँ पर एस वन लेवल का सीधे ही ब्रेक डाउन हुआ, मैं एग्रेसिव ट्रेड नहीं लेता। फिर से ऊपर गया, यहाँ पर भी मैं नहीं लेता। लेकिन यहाँ पर आप देखिए पिवट का रेजिस्टेंस मिला पहली चीज, फिर यहाँ पर लोअर हाइज का पैटर्न बना, तो यहाँ पर मैं एक सेलिंग का ट्रेड ले सकता था up to this S one level. तो आप देख सकते हैं कि ये वाला ट्रेड भी हमारा सक्सेसफुल हुआ है। तो आप इस Strategy को किसी भी मार्केट में बैक टेस्ट कर सकते हो और आप देख सकते हो कि इसकी वर्किंग प्रोबेबिलिटी कितनी ज्यादा है। अगर मैं अब यही चीज़ Nifty 50 में ट्राई करूं 5 मिनट्स टाइम फ्रेम पर, तो मैं यहां पर आपको बता दूं कि Nifty 50 में अभी अप ट्रेंड चल रहा है और मैं अप ट्रेंड के अप ट्रेड्स यहां पर आपको दिखाऊंगा। तो आपको पता है कि अप ट्रेंड में हम बाइंग करते हैं, तो जब भी मुझे बाइंग का मौका मिलेगा मैं एग्रेसिव बाइंग करूंगा और जब मुझे सेलिंग का मौका मिलेगा तो यहाँ पर मैं डबल कंफर्मेशन पहले लूंगा। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं कि प्राइसेस सीधे ही इस पिवट लाइन से नीचे आए हैं। मैंने कहा सेलिंग पहले नहीं करनी है। फिर आप देख सकते हो कि एस वन पे मुझे सपोर्ट मिला और एक हैमर की भी फॉर्मेशन हुई, तो मैं एग्रेसिवली नहीं घुसता, पहले मुझे एक स्ट्रक्चर चाहिए। फिर आप देख सकते हैं कि यहाँ पर हायर लोज का पैटर्न बना है और एक बड़ा सा ग्रीन कैंडल भी बना है, तो यहाँ पर हमारी एंट्री बन सकती थी। और यहाँ पर आप देख सकते हैं प्राइसेस ने रेजिस्टेंस लिया इस पिवट से, मैं डायरेक्टली सेलिंग का ट्रेड नहीं करता। फिर आगे मैं देखूं यहाँ पर लोअर हाइज का पैटर्न बना है, तो यहाँ पर फिर मैं सेलिंग कर सकता था with the help of pivot points. अगर मैं आगे बात करूं, यहाँ पर आप देख सकते हैं कि पिवट पे सपोर्ट मिला, अगर मैं डायरेक्टली बाइंग नहीं करता फिर यहाँ पर मैं देख सकता हूँ कि यहाँ पर हायर लोज का पैटर्न बना है, तो यहाँ पर भी मैं ट्रेड कर सकता था। यहाँ पर आप देख सकते हैं कि सीधे ही pivot पॉइंट का ब्रेकडाउन हुआ है विदाउट एनी रिट्रेसमेंट, तो यानी कि यहाँ पर मुझे डायरेक्टली ट्रेड नहीं करना है सेलिंग का। यहाँ पर पहले आप देख सकते हैं लो बना, फिर यहाँ पर एक रीटेस्ट हुआ, इस रीटेस्ट के बाद एक बड़ा सा ग्रीन कैंडल बना, यानी कि यहाँ पर मैं अपना ट्रेड ले सकता था। फिर से प्राइसेस पिवट पर आए और यहाँ पर सपोर्ट लिया और स्ट्रक्चर बना के अगर यहाँ पर अच्छा खासा ब्रेकडाउन होता तो मैं ले लेता, लेकिन यहाँ पर बड़ा सा ग्रीन कैंडल आया है, यानी कि मैं बाइंग का ट्रेड इनिशिएट कर सकता था आफ्टर this pull back, तो यहाँ पर भी मैं इसे ट्रेड कर सकता था। तो यहाँ पर इन चीज़ों को मैं बता दूं, इन चीज़ों को कंप्लीटली सीखने के लिए आपको trend trading, support and resistance trading और आपको फ्लैग पैटर्न्स की अच्छी खासी नॉलेज होनी चाहिए, तभी ये स्ट्रक्चर्स आपके फेवर में वर्क करेंगे और आप एक प्रॉफिटेबल ट्रेडर बन पाओगे। ये मैं यहाँ पर आपको pure on the basis of price action सिखा रहा था, तो Price Action को सीखने के लिए तो टाइम लगता है, तो अपने आप को टाइम दीजिए और इन चीज़ों में मास्टर बनिए।
बस इतना ही था आज की इस video में। मैं उम्मीद करता हूं कि आपको ये वाली video भी बहुत पसंद आई होगी। So make sure to like, share and subscribe. मैं मिलता हूं आपसे नेक्स्ट video में।